Hello everyone, welcome to UPSC Akhada. आज मैं आपको जो फाइनल आपके एग्जाम के अंदर एचसीएस जो प्रीलिम्स है आपका, उसके अंदर जो फाइनल दो घंटे हैं जीएस वन के और दो घंटे जीएस टू या सी सेट पेपर टू बोलते हैं, उसमें कैसे परफॉर्म करना है आपको, किन बातों का ध्यान रखना है, है ना। पढ़ाई तो देखो आपने कर ली है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होता है, पढ़ाई करने के बाद भी कुछ बच्चे अपनी गलती से पेपर पास नहीं कर पाते। तो मैं ये नहीं चाह रहा हूँ कि जो आपने इतने सालों साल मेहनत की है लगातार, एक छोटी सी सिली मिस्टेक के कारण, अब बात एप्टीट्यूड की नहीं रही है। एप्टीट्यूड लगभग जो बच्चा सीरियस है, ढंग से पढ़ चुका है, उसका मोर और लेस वो डेवलप हो चुका है उस चीज़ को लेके। बात आ गई एटीट्यूड की, यानी कि एटीट्यूड है ना, उसके कारण कोई बच्चा ये ना हो कि उसका प्री रह गया है। ठीक है, मेंस में तो मेहनत करेंगे दोबारा, प्री में खासकर दिक्कत आती है क्योंकि प्री में थोड़ा भी मान लो even point three three number, point two five, एक नंबर, मतलब छोटे छोटे नंबर से मार्जिन से रह जाते हैं। और एक बड़ी दिक्कत क्या आती है, जैसे मान लो कट ऑफ अगर फिफ्टी सिक्सटी मान लेते हैं, है ना, अगर कट ऑफ सिक्सटी गई है तो आप देखोगे कि काफी सारे बच्चे ना fifty eight, fifty nine, even fifty nine point five, मतलब बहुत उसके आसपास रह जाते हैं। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जो सिंसियर स्टूडेंट है, जिसने पूरी मेहनत की है ढंग से, वो एक दो नंबर से ना रहे और उसको ये ना हो कि नेक्स्ट ईयर उसको रिपीट करना पड़े। काफी बच्चे आप लोगों में से ऐसे भी होंगे जिनका मेंस प्रिपेयर होता है लेकिन वो प्री क्लियर नहीं कर पाते। पढ़ाई के दौरान क्या करना था वो मैं आपको सारा ऑलरेडी बताता हूँ ओवर द टाइम, दो तीन महीने जो भी हमने क्रैश कोर्स कराया जो भी है। अब फाइनल टाइम ये आ गया है कि उस दिन दो घंटे के अंदर क्या परफॉर्म करना है आपको, किन बात किन बातों का ध्यान रखना है, वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा आज। पहले मैं कुछ अपने एक्सपीरियंस से, लगातार मैंने पांच बार सिविल्स का मेंस लिखा है, है ना, एक बार हरियाणा, एक बार राजस्थान, दो बार राजस्थान, आईएफएस का, तो ऐसे एक नौ दस मेंस लिखे हुए हैं। तो उसके जो एक्सपीरियंस है जो मैं लगातार प्री क्लियर करता आता हूँ, है ना, उससे हमने क्या चीज़ सीखी है वो मैं आपको आज बताऊंगा, जो आपको हेल्प करेगी काफी। अब देखो, पहले बेसिक जो इंस्ट्रक्शन है आपने पढ़ भी ली होगी, लेकिन फिर भी एक नजर मार लेते हैं उन पे कि किन बातों का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जो आपका option A B C D E, E तक ऑप्शन आता है, डी तक सभी करते हैं, लेकिन लिखा हुआ है इसमें इंस्ट्रक्शन में if none circle is darkened zero point two five marks will be deducted, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग क्या है आपकी पॉइंट टू फाइव, और आपने अगर पांचों में से कोई भी वो सर्कल भरा नहीं ना, ठीक है, तो आप क्या क्या होगा, point two five negative marking होगी। या तो आप ए बी सी डी भरो जो आपको आता है, नहीं आता है तो आप ई वाला ऑप्शन भर के आओ वहाँ पे, ठीक है। एक बात तो ये याद रखनी है। और ऐसे करते करते अगर आपने दस परसेंट से ज्यादा बबल्स में कुछ भी नहीं भरा तो आपकी कॉपी क्या होगी, इवेलुएट ही नहीं होगी वो मार्कशीट, तो वो आप क्या हो जाएगा, डिस्क्वालीफाई। ये दो बहुत बेसिक है, बाकी एग्जाम में इतना होता नहीं है, इसलिए मैंने अलग से आपको बता दिया।
अब देखो दूसरी बात क्या हो रही है, इवन यूपीएससी में भी और सी सेट लास्ट टाइम भी, पिछली बार तो क्वेश्चन रिपीट हो गए थे, लेकिन फिर भी काफी बच्चों को थोड़ी दिक्कत आई सी सेट के अंदर। तो मैं थोड़ा सी सेट का बता देता हूँ पहले। अब जो आपके पास टाइम बचा है इसमें बेसिक फॉर्मूलेज जो है ना सी सेट के, उनको रिवाइज कर लेना आप, रिवाइज बेसिक फॉर्मूलेज, क्योंकि बहुत ज्यादा डीप करने का भी टाइम नहीं है हमारे पास, है ना। लेकिन कई बार क्या होता है, बेसिक फॉर्मूले होते हैं, कुछ ट्रिक्स होती है, कुछ टेक्निक्स होती है, वो हमें अगर याद होते हैं तो हम एग्जाम में सॉल्व कर पाते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है। तो कुछ बेसिक फॉर्मूले, कुछ बेसिक क्वेश्चन को रिवाइज कर लेना और उनको मतलब कि जब ब्रेक मिलेगा टाइम ना, तब भी उस टाइम उसको रिवाइज करना जरूर। तो बेसिक फॉर्मूलेज आपको पता होना चाहिए, चाहे रीजनिंग के हो चाहे मैथ्स के हो, किस तरीके से उन पर्टिकुलर, क्योंकि लिमिटेड कुछ क्वेश्चन होते हैं, रिपीट होते हैं बार बार, उनको आपको ढंग से करना है। दूसरा है डोंट पैनिक। सी सेट में ये बड़ी दिक्कत होती है, हमें आती होती है चीज, और दूसरी बात ये समझो कि क्वालिफाइंग नेचर है, है ना, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, थर्टी थ्री परसेंट लाने हैं, थर्टी थ्री परसेंट लाने हैं, थर्टी थ्री प्लस क्वेश्चन ठीक करने हैं आराम से, है ना, थर्टी थ्री थर्टी फोर मान के चलो। तो इसमें क्या होगा, बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी नहीं आपके पास। कुछ क्वेश्चन होंगे जो बहुत डिफिकल्ट होंगे, ठीक है ना, उनको छोड़ दो, पैनिक नहीं करना है। कहीं ना कहीं आपको थर्टी थ्री परसेंट के अराउंड क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो आपको आते होंगे, वो आप मैनेज कर लोगे, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, प्रोवाइडेड आप पैनिक ना करो। पैनिक करने से क्या होता है, एकदम से कुछ क्वेश्चन हमें आने वाले क्वेश्चन हम वो भी नहीं कर पाते, तो इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है ना। और जो अगली बात है वो इंपॉर्टेंट है, don't invest too much time in single question. कई बार क्या रहता है, कई क्वेश्चन होते हैं, जैसे हमने मान लो, अरे ये मेरे साथ भी हो चुका है एक बार ना, तो एक क्वेश्चन है, मान लो अरेंजमेंट का क्वेश्चन है कोई, ठीक है ना, अरेंजमेंट का है या कोई रीजनिंग का क्वेश्चन है, सी सेट के अंदर बता रहा हूँ। तो उसमें क्या हो रहा है, आपको एक, एक दो तीन चार, एक क्वेश्चन सॉल्व करने से आपके चार या पांच क्वेश्चन के आंसर आ सकते हैं, और वो आपको इजी भी लग रहा है, लेकिन आपका क्या हो रहा है, सॉल्व नहीं हो रहा, सॉल्व नहीं हो रहा, सॉल्व नहीं हो रहा, आपसे दस मिनट होगी, पंद्रह मिनट होगी, तो आपके तो सारा टाइम निकल गया। सोचो दो ही घंटे आपके पास। तो ऐसे किसी ट्रैप पे मत फंस जाना कि आपको लगे यार ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा तो पांच क्वेश्चन एक साथ सॉल्व हो जाएंगे, और वो आपसे हो ही नहीं रहा, आपकी बीस मिनट खराब हो गई है। पहले ट्राई करो, अगर अरेंजमेंट बन रहा है उसका तो ठीक है, नहीं तो आगे बढ़ जाओ। ऐसे बता रहा हूँ, ऐसे इजी क्वेश्चन बहुत मिलेंगे आपको, ठीक है ना। किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन में ट्रैप में नहीं आना है उसके कि इजी लग रहा है और चार पांच क्वेश्चन का लालच होके आप बाकी क्वेश्चन को पढ़ ही ना पाओ। होता क्या है, बच्चे अस्सी क्वेश्चन तक ही पहुंच पाते हैं और पीछे क्वेश्चन होते हैं सौ, ठीक है ना। बीस क्वेश्चन मान लो ईजी है, वो आपने देखे ही नहीं, तब वो दिक्कत आ जाएगी। पेपर जरूर फ्लिप करना है सी सेट का। कई बार बच्चे लास्ट तक पहुंच नहीं पाते और वहां पे क्वेश्चन ईजी रहते हैं जो उनके डोमेन के होते हैं, ठीक है। तो सी सेट में ये भी ध्यान रखनी बात। अगर किसी का माइक ऑन है तो ऑफ कर दो प्लीज। लास्ट में मैं आपके क्वेश्चन लूंगा या कोई डाउट है वो लेंगे, पहले एक मैं बेसिक बता देता हूँ आपको, ठीक है। ये देखो, मैं ही कह रहा हूँ कि हाँ मैंने बता ही दिया आपको, इवन इजी लगे उसमें बहुत सारे क्वेश्चन अटैच है उसके साथ, तब भी टाइम नहीं लगाना उस पर, बस देखना है अच्छा मेरे को आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर आगे बढ़ जाओ उसमें।
In break do not discuss G S one and take rest और रिवाइज सी सेट टू। अब देखो जब आप सुबह पेपर दोगे, ठीक है, एक पहले जी एस वन दोगे और फिर जी एस टू दोगे, इसके बीच में बड़ी दिक्कत होती है। मैंने कई बच्चे ये भी देखे हैं कि वो जी एस में पास हो जाते हैं लेकिन जी एस टू में यानी कि सी सेट में पास नहीं हो पाते। एक सेकंड, माइक ऑफ करो प्लीज आप। ठीक है, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। कई बच्चे क्या पेपर से बाहर आएंगे अपना आंसर की मिलाने लग जाएंगे, अरे उस टाइम जो फटाफट किसी ने आंसर की मिलाई है या आप गूगल करने लग जाओगे, एक तो आपके दिमाग में टेंशन होगी, भले ही आपका सी सेट अच्छा हो लेकिन फिर भी वो टेंशन होती है ना, वो खराब कर दी पेपर को। तो कभी भी ब्रेक में पेपर में आपको कोई जीएस के मार्क्स नहीं बनाने, कोई नेट पे चेक नहीं करना मेरा, बस उसमें रिलैक्स करो, रेस्ट करो। बहुत अच्छा होता है अगर आप फ्रेश माइंड से रेस्ट कर रहे हो तो। और लास्ट के कुछ थोड़े टाइम पेपर से पहले लगी जब जाने वाले हो एग्जाम के अंदर, तो अपना पंद्रह बीस मिनट पहले कुछ फॉर्मूले देख लो बस उस ब्रेक में, बाकी रेस्ट करो, माइंड को फ्रेश रखो, ठीक है। और एक बात और याद रखो, जैसे आपका पेपर इलेवेंथ को है तो मेरा मानना है नाइन्थ और टेंथ को कोई भी टेस्ट मत देना, टेस्ट कोई भी मत देना, क्योंकि ये टेस्ट की जो फटीक होती है ना ये एग्जाम में जाएगी प्रोवाइडेड। अब आपको करना क्या चाहिए, दो दिन में आज और कल अपना पढ़ना हो उतना पढ़ लो, मेन मेन चीजें उनको फ्लिप करते रहो। अगर टेंशन भी हो रही है पेजेस फ्लिप करते रहो, अगर कुछ नया चीज नहीं पढ़ी जा रही मत पढ़ो, लेकिन जो पढ़ा है आपने उसको रिवाइज करो, क्योंकि एग्जाम में वो कहीं ना कहीं चीज आपको दिखेगी और आपका जो टाइम है ना ये पॉजिटिव जाएगा कि आपने चीजें रिवाइज कर ली है, और आपको लगेगा पैनिक हो रहा है, दिमाग खराब हो रहा है, नहीं नहीं यार पढ़ाई नहीं हो रही, तो उसमें आपका और नेगेटिव जाएगा, फिर वो सर्कल बन जाता है। फिर एग्जाम से एक घंटे पहले लगेगा मैं कुछ पढ़ के नहीं आया, दो दिन मैंने खराब कर दिए, वो नेगेटिव साइकिल नहीं होनी चाहिए। ये मैंने दो दिन पहले सेशन इसलिए लिया कि आज से ही आपका टेम्पो स्टार्ट हो गया जो उस दिन रिजल्ट डिसाइड करेगा। अब दो दिन आपको बहुत पॉजिटिव फ्रेम माइंड में रहना है। देखो सच कह रहा हूँ, जो आप लोग बैठे हो यहाँ पे, क्योंकि आप सीरियस हो तैयारी करो तो पढ़ाई आपने पक्का की होगी, आप पक्का पास हो जाओगे, प्रोवाइडेड अपनी गलती मत करना। अब ये कि अब देखो मैं बता रहा था ना, ईक्यू का गेम बच गया अब ये। और पता है अधिकतर हमने देखा है आईक्यू वाला बच्चा मेहनत करके पोर्शन कर लेता है, यानी कि इंटेलिजेंट क्वेश्चन, ईक्यू वाला नहीं कर पाता, इमोशनल क्वेश्चन वाला। जबकि ये बहुत ईजी है, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, बस अपने आप पे कंट्रोल करना है दो दिन के लिए कि ठीक है मैं भी कोई नेगेटिव बात नहीं सोचूंगा और पेपर मैं करके आऊंगा, वो मैं बताऊंगा कैसे अटेम्प्ट करना है अभी, है ना। लेकिन अभी पॉजिटिव रहना है, पेपर को बस रिवाइज करो, फ्लिप करो, कुछ नया नहीं पढ़ने का मन कर रहा है मत पढ़ो, टेंशन नहीं मत लो बिल्कुल। अब माइंड अगर ठीक रहेगा तो पक्का पास हो जाओगे। तो मैं कह रहा था कि ब्रेक के अंदर डिस्कस नहीं करना है जीएस वन को जो पेपर देख के आए हो, और ना ही अपना यानी कि जनरल स्टडी, ना ही कोई आंसर आंसर मिलाने हैं। दूसरी बात यह है, बच्चे पूछते हैं पेन कौन से, या तो आप ब्लू पेन ले सकते हो या फिर ब्लैक पेन, ठीक है। बॉल पॉइंट होना चाहिए, बॉल पेन होना चाहिए बबल्स भरने के लिए, है ना। कोई आप पेंसिल वेंसिल का यूज नहीं करना।
अब देखो अटेम्प्ट कितने क्वेश्चन करने हैं, ये भी काफी बच्चे पूछते हैं। देखो मेरा मानना है क्योंकि यहाँ पे पॉइंट टू फाइव नेगेटिव है ना, वन फोर्थ नेगेटिव है, तो हमें रिस्क लेना चाहिए, ठीक है। जहां भी क्वेश्चन आपको लगता है ये मैनेजेबल है, क्योंकि एग्जाम में फाइनल ऐसे होगा तीस से चालीस क्वेश्चन ही आपको आते होंगे, बाकी अगले जो तीस से चालीस क्वेश्चन होंगे या चालीस मान लो तीस से पैंतालीस कहीं हो गया ना, तो वो बच्चे क्या करेंगे, मैनेज करेंगे उसको कि दो ऑप्शन आते होंगे, कहीं आपने सुना होगा, कहीं ऑब्जर्व किया होगा, बस वो दिमाग लगा के पॉजिटिव रह के। इसीलिए मैं कह रहा हूँ पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है, नहीं तो तुम्हारा आपका दिमाग ही नहीं चलेगा वहां पे। अगर दिमाग चल रहा होगा तो कहीं ना कहीं आप सॉल्व कर लोगे। ये मेरे साथ हुआ है पेपर में, इसलिए बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो अगेन आपको क्या करना है, 85 से 90 मेरे को लगता है क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए, क्योंकि कट ऑफ थोड़ी ऊपर जाती है एक लेवल, तो आपको अटेम्प्ट करने चाहिए। नेगेटिव कम है, पॉइंट टू फाइव है, तो रिस्क ले लेना जहाँ पे लग रहा है ना। हाँ, दस से पंद्रह क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे कि जो एग्जामिनर बहुत ही टफ बनाते हैं, कोई भी एग्जामिनर हो, हमने भी टेस्ट बनाए तो दस से पंद्रह क्वेश्चन हम देते हैं डिफिकल्ट, उनको आप बिल्कुल छोड़ दो, उन पे ना तो अपना टाइम लगाओ, ना अपनी एनर्जी लगाओ, ना अपना इमोशन लगाओ। इमोशन में जुड़ जाता है कि यार ये क्वेश्चन आ नहीं रहा है, टेंशन होगी, ऐसे कितने डिफिकल्ट क्वेश्चन होंगे, वो आपकी कट ऑफ डिसाइड नहीं करेंगे वो क्वेश्चन। मान लो जैसे लास्ट टाइम थिंकर्स के क्वेश्चन आ गए थे, है ना, कोई एक दो क्वेश्चन हिस्ट्री का आता है बहुत डिफिकल्ट, पता नहीं कहीं से आता है, कुछ नई न्यू एरिया से आते हैं जो आपकी नॉलेज ही नहीं है, पर ऐसे पंद्रह से ज्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे, चिंता मत करो आप। पंद्रह क्वेश्चन तो आप रिस्क लेके छोड़ भी सकते हो, एट्टी फाइव भी अगर ढंग से मैनेज कर लिए तो पास हो जाओगे, बस घबराना नहीं है, मैं बार बार ये बोल रहा हूँ। अब देखो एक और अच्छा तरीका मैंने देखा है एचसीएस में खासकर, ये जो मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन आते हैं ना, इनमें किसी भी एक ऑप्शन को आपने मिला दिया और फिर नीचे ऑप्शन देखते हो तो आपका आंसर निकल जाता है। तो मैच द फॉलोइंग में घबराना नहीं है कि यार मेरे को चारों बातें नहीं पता, हमेशा ये कोशिश करो कि आपको क्या एक कोई सॉल्यूशन ऑप्शन है उसको पता है क्या आंसर, तो एक को मैच कर दो किसी भी जो आपको आता है, बाकी कहीं ना कहीं आपका आंसर निकल जाएगा। और अगर नहीं आ रहा है और दो में क्लैश आ रहा है तो एक में रिस्क ले लो जो पास लग रहा है, तो यहाँ पे कैलकुलेटेड रिस्क बोलते हैं इसको, वो लेनी पड़ेगी आपको। और कई बार क्या होता है कोई टर्म आती है उसको हमें अगर इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा ना, उसका हिंदी वर्जन पढ़ लो, कोई हिस्ट्री की टर्म होगी तो उसको आप ब्रेक करते हो ना टर्म को, तब आप उसका आंसर निकाल सकते हो, है ना। जैसे मांगनियार आया था यूपीएससी में एक बार, तो मांगने वाले ऐसे वाले उसको ब्रेक करके देखो, जो भी टर्म होगी उसको हिंदी में पढ़ लो, उसको ब्रेक करो, फिर कहीं ना कहीं आपके आंसर निकल जाते हैं, ठीक है। अब ये जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी वो यही बात लिखी हुई है कि many student they just fail by two to three marks, वो गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। और ये आप कैसे कर सकते हो, अगर आप पेपर में काम हो ना तो ये दो तीन मार्क्स का आपका वैसे गैप ब्रिज हो जाएगा। आप कभी भी देखना, जब आप बहुत, अ, शांत रहते हो तो आप आराम से कोई क्वेश्चन को ढंग से पढ़ोगे तो इजीली सॉल्व कर लेते हो। जब आप टेंशन में होते हो, पैनिक हो रहा होता है कि नहीं यार इस बार पास ही करना है, इस बार एक सौ दस नंबर लेके आना है, इस बार मतलब सौ का पेपर है यहाँ पे, तो खैर यहाँ पे मान लो सिक्सटी नंबर लेके आना है, सेवेंटी, जब आपने डिसाइड कर लिया तब वो आपको पैनिक करता है। तो बिल्कुल भी आपको बस काम रहना है, है ना। प्रॉपर रीडिंग चाहिए, प्रॉपर रीडिंग मतलब क्वेश्चन की रीडिंग, ठीक है ना, ढंग से क्या नोट है, क्या कहना चाह रहा है, क्या पूछा है। आप अपने दिमाग में मत सोचो कि भाई सीएजी का क्वेश्चन आया है तो वो यही पूछेगा, फ्रेंड फिलोसफर गाइड है क्या। अपने दिमाग में मत पूछ सोचो कुछ, उसमें देखो क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, क्योंकि वो एग्जामिनर है, उसने भी कुछ ना कुछ ट्रिक लगाई होगी, कुछ ना कुछ चेंज किया होगा क्वेश्चन के अंदर, तो उसकी साइकोलॉजी समझो, उसको देखो कि वो क्या पूछना चाह रहा है, ना कि जो आपको पता है, फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर करो, ठीक है। और थोड़ा सा ये देखना आंसर करते वक्त, मैं भी जब ये बात का ध्यान रखता था कि एक जनरल आदमी क्या सोच रहा होगा या जनरल स्टेटमेंट क्या होगी, जो थोड़ी एनसीईआरटीज में भी दी होती है कई बार ना, हम जो ऑप्शनल के नॉलेज डाल देते हैं, स्पेशलाइज नॉलेज डाल देते हैं ना, तब हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। थोड़ा जनरल पर्सपेक्टिव से सोचना आप पेपर को, तब आपके ज्यादा क्वेश्चन थोड़े ठीक होंगे। अब ये देखो पेपर को करना कैसे है, है ना। तो देखो जो भी आप क्वेश्चन उठाओगे, मैं हमेशा ये कहता हूँ आप उस क्वेश्चन को उसकी मेरिट पे लो कि वो क्वेश्चन है कैसा है। हर एक क्वेश्चन अपने उसकी एक वो होती है खासियत, या तो वो क्वेश्चन आपके लिए ईजी होगा, अगर इजी होगा ठीक है, बहुत अच्छे से मैंने पढ़ा है, ओवर कॉन्फिडेंट मैं बिल्कुल नहीं हो रहा हूँ, ऐसे सोचना है आपको, ठीक है भाई आ गया आ गया, ठीक है ओके, बबल भरा और अपना आगे निकल गए, इजी मैनेजेबल, ज्यादा खुश नहीं होना, अरे आ गया आज तो बढ़िया चलो, लाइट बिल्कुल नहीं होना। आपके दो घंटे एग्जामिनर जो एग्जाम के दो घंटे ना, वो इंटेंस होनी चाहिए, इंटेंस। तो इंटेंस का मतलब ये है कि आपका ध्यान केवल क्वेश्चन के ऊपर ही है और कुछ आपका दिमाग नहीं चल रहा इधर, बस आपको ये सोचना है मेरे को अपनी जिंदगी के दो घंटे शांति से बस क्वेश्चन पेपर पे सोचना है और कुछ नहीं सोचना मेरे को कि बाहर क्या हो रहा है, कुछ हो रहा है, कुछ भी नहीं सोचना, बस क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है और आगे निकलना है। और सोचो आपके पास टाइम ही कितना है, एक सौ क्वेश्चन आएंगे, एक सौ बीस मिनट है, दस मिनट तो ऐसे ले जाते हैं एक क्वेश्चन को पढ़ने के लिए, एक मिनट के अराउंड मिलेगी मान लो, उसमें आपको बबल भी भरना है अपना, तो आप सोचो मेरे को तो बस एक मिनट है एक क्वेश्चन को, उसको ढंग से पढ़ना है, एक मिनट देनी है और आगे बढ़ना है, कुछ नहीं सोचना, कोई इमोशन नहीं आना चाहिए पेपर के अंदर, ना दुख का ना सुख का, ना खुशी भी नहीं दुख भी नहीं, जैसा क्वेश्चन है ठीक है भाई इजी था कर लिया। दूसरा क्वेश्चन आएगा थोड़ा मीडियम लेवल का, जिसके बारे में सुना होगा, यार सुना तो है लेकिन उसके ऑप्शन समझ नहीं आ रहे, या उसको मैंने हिंदी में पढ़ लिया तो मेरे को कहीं ना कहीं दिमाग लग रहा है, तो वो आपको मैनेज करके आना पड़ेगा कि ठीक है मैं ऑप्शन सेट करता हूँ, है ना, हिंदी में पढ़ लेता हूँ, कहीं ना कहीं मैंने ऑब्जर्व किया होगा, कहीं ना कहीं कुछ क्लिक करना पड़ेगा, उसको मैनेज करना ही पड़ेगा, इस पे दिमाग लगाना है और प्रेशर नहीं लेना। ये एक तरीका है, देखो आपके पास सिचुएशन आई है, आपको सॉल्व करनी है, उसको घबराना नहीं है, उससे सॉल्व करो, आगे बढ़ो। और फिर पंद्रह क्वेश्चन से दस से पंद्रह या बीस भी हो सकते हैं, पंद्रह से बीस, वो आएंगे बहुत ज्यादा डिफिकल्ट, जिनका कोई आइडिया ही नहीं है, जो सेट भी नहीं हो रहे। तो एक बार रीडिंग लगाओ, उसको देखो मैनेज वाली कैटेगरी में आ रहे हैं, डिफिकल्ट वाली कैटेगरी में आ रहे हैं, ठीक है। और जो डिफिकल्ट वाले मैंने उनको पहले बताया था, उन पे अपना टाइम मत लगाओ, क्योंकि टाइम भी आपके पास लिमिटेड है, वन ट्वेंटी मिनट्स। ना उस पर अपनी एनर्जी लगाओ, ठीक है ना, और ना ही अपना इमोशन।
इमोशन इन द सेंस, क्योंकि जब इमोशन लग जाता है ना उस क्वेश्चन से तो लगता है कि पेपर बहुत डिफिकल्ट है, ये हमारा इमोशन जुड़ गया उसके साथ, यार पेपर तो बहुत डिफिकल्ट है, पता नहीं कहाँ से पूछ लिया, मुझे तो आ ही नहीं रहा। अरे आपको नहीं आ रहा तो किसी और को भी नहीं आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब उनमें से जो बच्चे पढ़ के आए हैं वही पास होगा, जो पेपर को मैंने बताया मेरिट पे लेगा, अपनी हर क्वेश्चन को आराम से अपना टाइम देगा, अच्छे से पढ़ेगा, करेगा और आगे बढ़ेगा। ठीक है, चलो अब बात करते हैं दो दिन है और एग्जाम से एक दिन पहले, तो ये जरूर बहुत इंपॉर्टेंट है, take rest before the exam. क्योंकि अगर एक रात पहले अगर आपको बहुत ज्यादा टेंशन हो रही है, एंजाइटी हो रही है और आपको नींद नहीं आ रही है, तो वो एग्जाम में इफेक्ट होता है आपके साथ, ठीक है ना। तो कोशिश करो आप ये नहीं कि आठ बजे सो जाओ, आठ बजे सोओगे तो नींद नहीं आएगी अगर रोज अगर बारह बजे सो रहे हो तो, तो आप बारह बजे सोते हो तो दस बजे आ जाओ बेड पे, ग्यारह बजे अपना लेट जाओ आराम से, तीन चार घंटे। अगर एंजाइटी कारण नींद नहीं आ रही है कोई बात नहीं, बस लेटे रहो आराम से, काम रहो बिल्कुल, जब भी जितनी भी नींद आए उसको पूरी कर लो। और फिर भी अगर कई बच्चे मैंने भी देखा है कि वो कई बार क्या हुआ, नींद आई नहीं पूरी रात, लेकिन फिर भी अगले दिन पास हो गए पेपर में, तो फिर भी अगर नींद नहीं भी आ रही है तो भी घबराना नहीं है, बस वो दो घंटे अपने आप को मजबूत रखना है। इंसान हो, कोई नहीं मरेगा दो घंटे में, कुछ नहीं होएगा, बस अपने इमोशन को कंट्रोल रख लो अगर पढ़ाई कर रखी है तो। तो उसमें क्या होगा, शांति से अपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ जाना, ब्रेक में थोड़ी नैप ले लेना हल्की सी, और फिर वापस अपना पेपर उस दिन को ग्यारह फरवरी को करके ही आना है, परफॉर्म करके ही आना है, बाउंड है हमारे लिए। बस चाहे कुछ भी हो, चाहे नींद आए, चाहे आंखें कुछ भी हो, परफॉर्म करके आएंगे। हाँ, वो कैसे करेंगे हम परफॉर्म, कि बस अपने शांति से क्वेश्चन को देखना है उसकी बारे। जब हम बात का सोचते हैं ना रिजल्ट का, तब हमें एंजाइटी होती है। रिजल्ट का नहीं सोचना, बस पेपर का सोचना है, पेपर कैसा आया हुआ है। ये रीच सेंटर ऑन टाइम, क्योंकि थोड़ा वहां पे दिक्कत होती है, कई चीज चेकिंग होती है, आपका बैग वैग रखवाए, कुछ अंदर ले जाने नहीं देंगे। तो एचसीएस में, यूपीएससी में इतना कम होता है फ्रिस्किंग एंड ऑल, वहां पे थोड़ा ज्यादा होता है। लास्ट टाइम हालांकि थोड़ा कंफर्टेबल था, बच्चों ने बताया हिसाब से। तो आप थोड़ा टाइम पे पहुंचो ना सेंटर पे, ताकि एंजाइटी ना हो कोई, बिल्कुल आप रिलैक्स रहो, वहां पे जाके थोड़ा बैठ जाओ चाहे शांति से, है ना। और मैं फिर भी कहूंगा वहां पे भी ज्यादा बात मत करना किसी से, एक दिन के लिए थोड़ा शांत रहना, अपने अपने आप से बात करना, बस शांत रहना। क्योंकि बच्चों से बात करते कुछ और बात कोई कह देगा तो वो हमारा पूरा टेम्परामेंट बिगाड़ सकता है पर्टिकुलर उस टाइम के लिए। तो किसी से बात नहीं करनी, हेलो हाय बस ठीक है हो गया नॉर्मल, अपना पानी पियो, बोतल साथ रखना, ठीक है। पानी बड़ी ताकत होती है, पानी पीते रहा करो, है ना। एग्जाम में कुछ भी लगे थोड़ा पैनिक सा हो रहा है, बोतल साथ में रखी, पानी पी लिया अपना। अगर बोतल ले जाने देते तो पानी आता है वहां पे, पानी पी लेना, ठीक है। Don't decide cut off in the exam, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। हम ट्रेंड देखते हैं फिफ्टी एट, सिक्सटी, सिक्सटी टू, भाई ये जा रही है कट ऑफ दो तीन साल से, तो यार इस बार तो मेरे को सिक्सटी फाइव आने पड़ेंगे, कंपटीशन टफ है, पेपर भी कैसा आ गया पता नहीं, मैं रिस्क, ये बातें एग्जाम में सोचोगे तो दो मिनट खराब होगी, तो आपके दो क्वेश्चन खराब हो गए, और उसके कारण जो नेगेटिव इमोशन की साइकिल चली दिमाग में, वो पूरा पेपर खराब कर देगी। बिल्कुल मत सोचो कट ऑफ कितनी जाएगी, क्या पता कट ऑफ पचास चली जाए, क्या पता सत्तर चली जाए। आप अब डिसाइड, पेपर आपके हाथ में आ गया, अब आप डिसाइड नहीं कर सकते, अब तो पेपर है उसी को मैनेज करके आना है।
तो हर क्वेश्चन को अगेन वही ढंग से पढ़ो, उसकी मेरिट पे लो, और आप देखना पक्का पास होगे फिर। बस ये ध्यान रखना, एग्जाम में कट ऑफ डिसाइड मत करना कि भाई इस बार कट ऑफ इतनी जाएगी और पेपर डिफिकल्ट है ईजी है। पेपर में एनालि वो मत करना, एनालिसिस काम मेरा है। पेपर जैसे देख के आओगे मैं पक्का एनालिसिस कर दूंगा आपके साथ, लेकिन उस दिन पाँच बजे से पहले कोई एनालिसिस नहीं करोगे आप। ग्यारह बजे तारीख को पाँच बजे तक किसी से बात नहीं करनी, कुछ ज्यादा अपना काम करना है, पेपर दे के आना है। उसके बाद जो मन करे दस दिन पंद्रह दिन अपने करते रहना एनालिसिस। हालांकि रिजल्ट आ ही जाता है एक हफ्ते में, लेकिन फिर जो भी करना हो कर लेना, क्योंकि ये सब चीजें आपका टेम्परामेंट खराब करती है। और मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है जिन बच्चों ने मेहनत की वो फेल होए, उनको पक्का रिजल्ट मिलना चाहिए, इसी कारण वो फेल हो जाते हैं बस। तो आप बिल्कुल अपनी गलती मत करो, इससे बहुत फर्क होगा, ठीक है ना। अपने आराम से जाओ, पेपर को ढंग से पढ़ो। सबके लिए अगर डिफिकल्ट आएगा, सबके लिए डिफिकल्ट आएगा, आप पक्का कट ऑफ पार कर लोगे अगर आपने अपने कामनेस को मेंटेन किया बस, ठीक है। ये बात है, पढ़ाई हो गई है मैं, ठीक है, अब इसमें कोई नहीं है। अब जिसका पॉजिटिव एटीट्यूड होगा वो पास हो जाएगा, ये मेन बात है। पढ़ाई होगी, मैंने स्टार्टिंग में बता दी थी आपको, एप्टीट्यूड वाला पार्ट डेवलप हो चुका है, आप उसके लायक हो, बिल्कुल परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। एटीट्यूड वाले पे काम कर लो। अब जिसको अगेन होगा पॉजिटिव एटीट्यूड, ये नहीं मेरा सिलेक्शन हो रहा है, ये पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं मानता मैं, भाई तेरे को क्या पता तेरा सिलेक्शन हो रहा है। पॉजिटिव एटीट्यूड ये है कि मैंने पढ़ाई कर ली है ठीक ठाक, है ना, मैंने मेहनत भी की है, अब मैं हर क्वेश्चन को उसके आराम से पढ़ूंगा, उसमें अपनी बेवकूफ़ी नहीं करूंगा, गोले भरने में, इनकरेक्ट करेक्ट पढ़ने में, क्वेश्चन को गलत इंटरप्रेट करने में, या मैं इतना पैनिक नहीं करूंगा मेरे को क्वेश्चन नहीं आए तो भी, ठीक है ना। ये है पॉजिटिव एटीट्यूड। और रिजल्ट की मेरे को कोई चिंता नहीं है अभी, जब मैं पेपर देख के पाँच बजे आऊंगा उसके बाद शाम को, तब देखेंगे रिजल्ट की बात, तब तक परफॉर्म करना है बस मेरे को। तो ये एटीट्यूड होना चाहिए, this is the positive attitude, ठीक है। Paper should be in your control and not otherwise, be the paper setter. मैं हमेशा बोलता हूँ ये बात, paper should be in your control. जो बातें मैंने आपको अभी कही थी, अगर आपने वो बातें सोची कि मैं पढ़ के आ चुका हूँ, अच्छा पढ़ा है, मैं अब शांति से करूंगा, तो यानी कि आप अपने कंट्रोल में हो और पेपर को आप कंट्रोल कर रहे हो। अच्छा ये क्वेश्चन ऐसा है, अब मैं उसको कैटेगराइज कर रहा हूँ, ओके इजी, मैं मैं हैव टू मैनेज और डिफिकल्ट, तो आप कंट्रोल कर रहे हो पेपर के। और दूसरा बच्चा क्या है, वो पेपर को देखते ही घबरा गया, अब पेपर उसको कंट्रोल करेगा कि भाई मैं तो डिफिकल्ट आ गया, तू तो गया आज, तो फेल होगा, तेरा एक साल और लगेगा। तो पेपर को आप कम से कम इतनी हिम्मत रखो, लाइफ में बहुत मैटर करती है चीजें। जो बच्चा हिम्मत रखता है, बहादुर होता है, वो कहीं ना कहीं जीत होता ही है, बेसिक है ये बातें, ठीक है ना। ये ऐसे नहीं कहते, ये हिम्मत की बात ही होती है, और आप पास भी हो जाओगे। कहते हैं ना फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, भाग्य भी उसी का जाता है जो ताकतवर है या ब्रेव है। तो आपको ब्रेव कैसे शो करना है, आपको अपने इमोशन को कंट्रोल करना है बस। मैं काफी बच्चे आपको फिर बता रहा हूँ, दिखाऊंगा, वो कहेंगे, और मैं खुद जानता हूँ उनको कि वो पढ़ते हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं, फिर भी अगर पास इसीलिए नहीं होंगे, एक दो नंबर से रह जाएंगे, क्योंकि उन्होंने बेवकूफी कर दी एग्जाम में, जो मैं समझा रहा हूँ। मत करना बिल्कुल भी। You should be the paper setter, कि आप पेपर सेट कर रहे हो कि भाई इजी है सेट, मीडियम है मैनेज करूंगा, डिफिकल्ट है छोड़ दूंगा। अब आप पेपर सेटर हो, इसको ध्यान रखो, paper should be on your control not the otherwise. माने कि आप पेपर के कंट्रोल में मत आओ, कोई दिक्कत नहीं है। पेपर से ऊपर बहुत बड़ी है लाइफ आपकी, आपका एटीट्यूड, यही हमेशा लाइफ में एटीट्यूड डेवलप हो जाता है, ठीक है ना। डर के तो कभी पास नहीं होना, डर के तो एक दो क्वेश्चन गलती करके आओगे। आप पॉजिटिव रहो, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना, ही बोलता हूँ मैं, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंट वाले भी फिर हवाबाजी गड़बड़ी जाती है, कुछ भी पढ़ेंगे ठीक है हो जाएंगे, नहीं वो भी नहीं, रिलैक्स भी नहीं। मैंने वर्ड भी यूज किया इंटेंस, है ना, तो पेपर में इंटेंसिटी भी शो करनी है। इंटेंसिटी मतलब एंगेजमेंट, पेपर का हर क्वेश्चन के साथ आप एंगेज हो, उसमें ध्यान लग रहा है और कोई ध्यान ही नहीं आपका, इतनी इंटेंसिटी आपकी, ठीक है ना। अब ये देखो कई बार क्या होता है, इवन फर्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चंस में भी डिफिकल्ट, ऐसे भी हो सकता है आपके साथ, फिर घबराना नहीं है भाई, अभी बहुत बचे हैं, पिचासी क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है। तो इसमें भी अगर पहले पंद्रह बीस क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आते हैं, उसमें से जब सेकंड राउंड लगाओगे या दोबारा पढ़ोगे तो कुछ ना कुछ मैनेज कर लोगे, चार पांच कोई दिक्कत नहीं, और दस पंद्रह छोड़ देना, कोई दिक्कत, आगे फिर और क्वेश्चन मिल जाएंगे जो ईजी होंगे। पूरे पेपर को ढंग से करना है और बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ठीक है। अवॉइड सिली मिस्टेक, जैसे नोट को ना पढ़ना, बबल फीलिंग ढंग से ना करना, ये सबको आपको अवॉइड करने हैं, मैं बता चुका हूँ। इवन आपको चाहे दो बार पढ़ना पड़े पेपर को, दो बार पढ़ो क्वेश्चन को, ठीक है ना, पर उसको इंटरप्रेट ढंग से करना है और बहुत ज्यादा डीप इंटरप्रेट मत करना, ठीक है ना। कहीं उसके ये लगा दो वो लगा दो, इतना नहीं होता। कई बार आप बहुत सिंपल से पढ़ोगे, जैसे आपने पढ़ा है वैसे समझोगे चीजों को तो आंसर कर लोगे, ठीक है। तो ये तो था मेरी तरफ से गाइडलाइन जो आपको मेरे को लगता है कि बतानी चाहिए थी, है ना। अब इसके अलावा आपको कोई इशू है या कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो।
Sir good afternoon.
हाँ good afternoon.
Sir water bottle और वॉच अलाउड होगा क्या एग्जाम में?
नहीं नहीं, वो बाहर ही निकलवा लेंगे सब आप, वाटर बॉटल वो दीदी आती है, आप वो पानी भी। हाँ।
सर वॉच भी अलाउड नहीं है?
नहीं नहीं, वो तो वहाँ वॉल क्लॉक होती है।
ठीक है सर, थैंक यू।
ठीक है, बाकी सबको कोई दिक्कत नहीं ना?
Excuse me sir.
हाँ सर पूछो।
सर ये पूरे दो घंटे में अपने आप को पूरा एक्टिव रखना कैसे रखें? वो चीज थोड़ी मुश्किल लगती है जो लास्ट टाइम भी लगी थी।
हाँ होता है, मेरे को पता है ना, मुश्किल होती है, मुश्किल ही तो करना है काम, इजी होता फिर कोई कर लेता।
सर जैसे वो कुछ क्वेश्चंस नहीं आ रहे, थोड़ी लेजीनेस आ जाती है बॉडी में, वो दो घंटे पूरा।
पता है क्या, हाँ आती है, बिल्कुल ठीक कह रहे हो सिमरन, बिल्कुल। अब देखो होता क्या है, अब आज मेरे को कोई चीज पता है कॉन्शियसली, आज से पहले शायद आपको ना पता हो ये बात कि आपको रहना एक्टिव, आज मैंने आपको बता दिया है ना, और मैंने ये भी बता दिया कई लोग नींद पूरी करके नहीं गए तब भी वो अगले दिन एक्टिव हो गए थे।
जी sir.
इसका मतलब ये नहीं है कि आपको नींद पूरी नहीं करनी, आपको तो करनी अपनी, इन केस अगर नहीं होता ले, लेकिन मैंने कहा था इंसान मरेगा नहीं अगर दो घंटा एक्टिव भी रह लेगा। आज आप मेरे से कितना भी कुछ काम करा लो, आप भी कर लो, और मेरे को पता है लाइफ के मेरे दो घंटे इंपॉर्टेंट है, तो मैं कैसे भी करके उसको मैनेज करूंगा। ये तो एंड्योरेंस शो करना पड़ेगा। कई बार हम रात भर सोते नहीं और सुबह ड्राइविंग कर लेते हैं, है ना, बहुत नींद आ रही होती है लेकिन पता है कि आंख लग गई तो एक्सीडेंट हो जाएगा, है ना, फिर भी उसको जबरदस्ती पाँच छह घंटे हम ड्राइव कर लेते हैं कंटिन्यू।
Yes sir.
तो वही दो घंटे हैं, वो बेस्ट तरीका तो ये है उसका कि आपने जो मैंने आपको बताया, आप सोचो मत कि पेपर डिफिकल्ट है, कुछ भी क्वेश्चन है, आप ना ही आप रिजल्ट के बारे में सोचो, ठीक है। आप हर, क्योंकि आप जब हर क्वेश्चन को पढ़ोगे ना ढंग से और आंसर करोगे तो 120 मिनट ऐसे ही निकल जाएंगे, आपको ये भी सोचने का टाइम नहीं मिलेगा कि आपकी माइंड इजी फील कर रहा है या टफ फील कर रहा है।
Yes sir.
ये एटीट्यूड है मतलब, है ना। तो ये करोगे तो निकल जाएगा।
हम्म।
वो तब निकलता है टाइम जब हम फालतू इधर की बातें सोचते हैं, कट ऑफ का सोच रहे हैं, बाहर क्या हो रहा होगा, मम्मी क्या सोच रही होगी और बंदा क्या सोच रहा होगा, वो तब वो टाइम, इतना टाइम ही नहीं है आपके पास। आपको तो सौ क्वेश्चन आए, पढ़ना है, लिख के आना है, उसके बाद सोचना है, ये है।
Good afternoon sir.
हाँ यस सर, ये तो है।
हाँ, तो ये अगर आप करोगे तो हो जाएगा मैनेज, मेरे को कोई लगता नहीं दिक्कत आएगी, है ना। फिर पॉजिटिव माइंडसेट आपको रखना है अपना, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
Good afternoon sir.
हाँ, गुड आफ्टरनून।
सर ये जो गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं सर, उसमें काफी स्टेटमेंट्स आती हैं सर।
हाँ, काफी आती है।
कुछ एम से होते हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव से होती हैं। सर कुछ स्टेटमेंट प्योर डाटा होता है सर, उस डाटा को कैसे मैनेज करें सर?
ठीक है। हाँ हाँ, दो होते हैं देखो, एक तो डेटा देखते लग जाता है हमें कि यार ये एबसेट है, पांच लाख करोड़ बोल दिया, इतना हो नहीं सकता, है ना।
Yes sir.
एक तो ये तरीका। दूसरा तरीका ये होता है कि हमें कई बार क्या होता है, स्टेटमेंट वाले आंसर पता होते हैं, डेटा वाला नहीं पता होता, तब भी ऑप्शन से वो चीज मैनेज हो जाती है, ठीक है।
Yes sir.
और तीसरा है रिस्क वाला, यार फिर ले ही लेते हैं, इसमें क्या रिस्क है, है ना। अब वो तो देखो, मैंने तीन ऑप्शन बता दिए, हर एक चीज का कोई परफेक्ट आंसर नहीं होएगा।
Okay.
मैंने आपको तीन चीज बताई ना, तो इनमें आपकी पॉसिबिलिटी हो जाएगी आंसर ठीक करने की। यही पेपर है, यही मैंने, अगर हम हंड्रेड परसेंट की तरफ जाएंगे यार मेरे को सारे आने चाहिए, नहीं सर ने तो बताया नहीं डेटा कैसे मैनेज करना है, मैं मैनेज कैसे करूंगा, ना ना ना, जो भी तरीका मिल रहा है उससे मैनेज करने की कोशिश करो। हो जाता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो उसको पंद्रह से बीस वाली कैटेगरी में डाल दो, यार ये तो हो नहीं रहा, छोड़ो, ठीक है।
Okay sir.
हाँ, ये एटीट्यूड मतलब कि हमेशा हम गलती क्या करेंगे कि हम सोचेंगे सौ में से सौ ले आए और वो पंद्रह को सबसे डिफिकल्ट है उसके पीछे भागेंगे, अरे पिचासी बहुत ज्यादा है पास होने के लिए, बहुत ज्यादा।
सर
बोलो।
सर एक चीज और पूछनी है। आर्ट एंड कल्चर के लिए फाइन आर्ट्स की बुक रिवाइज करूं या ना करूं?
हाँ, अब पूछ रही हो परसों पेपर है।
<laughs>
अगर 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 सब रिवाइज हो रखा है, सब बढ़िया है, तो एक बार नजर मार लो, कुछ टर्म्स उसकी देख लो, जो टर्म्स है ना उनसे कुछ मान लो, जो पिक्चर्स होती है फोटो, उनमें से क्वेश्चन आते हैं, जो इंपॉर्टेंट को फ्लिप कर लो, ऐसे बिल्कुल को मना नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म हम्म। ब्लॉक। हाँ जी।
लेकिन हाँ, अगर आपके शॉर्ट नोट्स बने और आपको उनको रिवाइज करना है, आपने टेस्ट सीरीज दी है उनको रिवाइज करना है, तो इसको फिर एक या दो एक घंटे के अंदर खत्म करो, एक डेढ़ घंटे के अंदर।
हम्म हम्म,
देखो बहुत सारी चीजें होती है, हमें प्रायोरिटाइज करना होता है कि हमें किसको करना है, है ना।
हाँ जी।
तो वो आपकी तैयारी आपको पता है, अगर आप उसमें दो घंटे निकाल पाती हो तो वो ऐसी किताब है एक दो घंटे के अंदर फ्लिप कर सकते हो आप उसको, अगर आपने पहले पढ़ रखी है तो।
सर मैंने पढ़ी हुई है और साइड में ना लिखे हुआ है कि मतलब उसमें क्या क्या।
फिर तो जरूर करो, जो चीज पढ़ रखी है ना उसको आप निगलेक्ट मत करो, उसको जरूर फ्लिप कर लो। अब मैं फ्लिप का मतलब ये होता है मेरा कि आप पेज पलटते रहो तो आपकी नजर में आ जाएंगी वो चीजें वहां पे आपको। देखो प्री जो है ना, इट्स अबाउट रिकॉग्निशन, ये अच्छी बात है इसके साथ।
हाँ जी।
वहां पे सामने होंगे ऑप्शन आपके, और वो स- आपको बस उसमें से जो बच्चा मैंने कहा ना काम रहेगा तो वो कहीं ना कहीं उसको सेट कर लेगा। और आप बहुत पॉजिटिव होके जाओ कि आपने मेहनत की है, समझो बात को, सही में मेहनत की है, तो घबराओ मत, अपने ऊपर विश्वास रखो, एक दिन के लिए अपने विश्वास रखो बस, उसके बाद आके मत रखना, ठीक है ना।
हाँ
और ये उनके साथ ज्यादा होता है जो सच्ची में सच्चे, मैं कहता हूँ ट्रू स्टूडेंट होते हैं, जो सही में मेहनत करते हैं, वो ज्यादा घबराते हैं, जबकि उनको नहीं घबराना चाहिए।
ठीक है।
अब उसके कारण होएगा क्या, जो ऐसा बंदा है जो तुक्के मार के आया है उसके एक दो क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे, और जो मेहनत करके आया वो घबरा गया था तो उसके एक दो क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, वो बाहर हो जाता है। तो मैं कई बार हम देखते हैं ना इसने मेहनत भी नहीं की यार वो पास हो गया, इसलिए होता है कि वो फ्री माइंड से जाता है कई बार। हालांकि नहीं सारे फ्री माइंड वाले पास होंगे, मेहनत तो उसने भी की होती है, लेकिन जो एक दो क्वेश्चन की वो होती है ना दिक्कत, वो मैं बता रहा हूँ, वो नहीं होनी चाहिए आप लोगों के साथ।
हम्म। अम, ठीक है सर, थैंक यू। और सर एक चीज़ और अ, जैसे मैंने हरियाणा वाला जो करंट अफेयर्स किया था ना, वो आपकी जो बुकलेट थी उसी से ही कर लिया था, और दिसंबर का भी कर लिया, तो उसके अलावा भी कुछ देखूं अभी या मतलब?
काफी है। नहीं, टाइम टू बेनिफिट रेशियो नहीं है, वही बहुत ज्यादा है। और मैं सच कह रहा हूँ, पिछली बार मतलब एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं था, जो मैंने पांच डॉक्यूमेंट दिए थे ना उससे हरियाणा के सारे कवर हो गए थे उससे।
अच्छा। ठीक है सर, ठीक है अभी तो।
और अगर मान लो इस बार आगे दो क्वेश्चन बाहर से दस में, तो कोई बात नहीं, वो सभी के लिए बाहर से है फिर वो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ जी।
मैं ये नहीं कहता सारे उससे आएंगे, लेकिन वो टाइम को देखते हुए मतलब मोर देन सफिशिएंट है।
ठीक है सर, ठीक है। और सर हरियाणा जीके में ना मेरे को थोड़ा सा मतलब बहुत ज्यादा डेटा है तो मेरे को याद नहीं हो रहा है वो।
जितना हो रहा है उतना कर लो, कोई नहीं, बाकी फिर उस तरीके से मैनेज करना। एक्सट्रीम लग रहा हो कुछ एब्सर्ड लग रहा हो हटाना है, कुछ याद आ रहा है तो ठीक है, कुछ बाकी ऑप्शन को सेट करना, अगर डेटा एलिमिनेट हो जाए तो अच्छी बात है।
हम्म हम्म। जैसे सर हिस्ट्री वाला पोर्शन मेरा जनरली थोड़ा सा वीक रहता है, तो हरियाणा हिस्ट्री इज लाइक अगर क्वेश्चन वो मेरे को आता होगा तो ठीक है, नहीं आता होगा तो मेरे लिए फिर वो आउटलायर ही हो जाएगा।
हाँ, उसमें कुछ ऐसा देख लेना, कोई अगर बाहर के नाम दे रखे हैं या आपने कुछ अनसुना सा सा- उसमें क्या, जैसे मान लो यूपीएससी में अगर कोई क्वेश्चन आ गया था, है ना, तो उनमें मेरे को तीन ऑप्शन पता थे कि यार ये तीन ऑप्शन मैंने सुने हुए हैं, इनके बारे में कुछ बात पता होती तो मेरे को पता होता, और चौथा ऑप्शन मैंने सुना नहीं था तो मैं वो रिस्क लेके आया था, ठीक हो, इस तरीके से मैनेज करना है, ठीक है ना।
हम्म हाँ हम्म हम्म।
और बिल्कुल ही लग रहा है फिर बाहर है, फिर उसको उस कैटेगरी में डाल दो, पंद्रह से बीस क्वेश्चन उसको हटाओ फिर।
अच्छा अच्छा।
लेकिन कोशिश जरूर करना, अपने आप को इंगेज जरूर करना, ट्राई जरूर करना।
ठीक है सर, ठीक है।
और नहीं आता तो बस घबराना नहीं, आगे बढ़ना है, ये एटीट्यूड है जो आपको पूरे टाइम मोटिवेटेड रखेगा। घबराना नहीं है।
ओके सर। हाँ जी, thank you sir.
Hello नमस्ते सर।
Good afternoon sir.
हाँ बेटा, विशाल पहले
Sir sir CSAT में कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें?
ई सेट में देखो अटेम्प्ट तो आप अ, मेरे को लगता है कि फिफ्टी फाइव तक और हो जाए तो ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, फोर्टी फाइव वाले भी पास हो जाते हैं, ठीक है ना। सी सेट की बात क्या है, पहले अगर आपका इंग्लिश अच्छा है ना तो इंग्लिश वाले कर लो, और इंग्लिश के पैराग्राफ बड़े लग रहे हैं, है ना, उनमें क्वेश्चन कम आ रहे हैं, तो आपको जो पार्ट स्ट्रॉन्ग है ना, सी सेट का पहला क्वेश्चन उठाओ आप आगे, अगर आपको आता है तो ठीक है, आपके एरिया के अंदर है, आपने फॉर्मूला देखा है, उस तरीके से करना है, उस पर अटकना नहीं है, और डिफिकल्ट क्वेश्चन को आगे छोड़ना है। सी सेट का ये तरीका है कि आप पहले मतलब आपके सौ जो क्वेश्चन है ना उनमें आप गो थ्रू जरूर हो जाओ। और ये नहीं कि पहले पूरा पेपर देखो, ऐसा टाइम मत लगाओ, दस मिनट क्वेश्चन उठाओ। अच्छा आपने ऐसा मान लो नंबर सिस्टम से क्वेश्चन आ गया और आपने नंबर सिस्टम पढ़ा नहीं है और आपको उसका बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, तो आप उसको छोड़ दो, फिर अगले क्वेश्चन में पढ़ जाओ। तो ऐसे क्वेश्चन उठाओ जो आप पढ़ चुके हो, जिनको आपने प्रैक्टिस किया है, वो चांसेस ज्यादा ठीक हो जाएंगे आपके। तो ऐसा कुछ भी नंबर तो मैं क्या ही कहूँ, थर्टी थ्री नंबर को सौ में से करने होते हैं पास होने के लिए। तो इवन आपके वैसे मैं फिफ्टी फाइव सिक्सटी जाता हूँ, है ना, करें, लेकिन अगर फोर्टी फाइव से ऊपर भी अगर ठीक और एक्यूरेसी आ रही है वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। ये पता है वेरी करता है स्टूडेंट टू स्टूडेंट, और पता चलता है जब प्रैक्टिस करते हो आप कि आपके कितने ठीक हो रहे होते हैं। तो किसी के लिए फिक्स नहीं है नंबर। ओ ओ एम आर का देखो, ओ एम आर का किसी ने पूछा है, दो तरीके होते हैं ओ एम आर फिल करने के। जो मैं करता था एक, हाँ जैसे एक हो गया क्वेश्चन किया और उसका आंसर भर दिया, ठीक है ना, फिर दूसरा क्वेश्चन किया उसका आंसर। और दूसरा पैटर्न होता है पहले पूरा पेपर कर लिया और लास्ट में सारी ओ एम आर शीट भर लो। लेकिन मैं जो फॉलो करता था वो थर्ड पैटर्न फॉलो करता था, जो अब इसको बोलते हैं मध्यम मार्ग, मिडल पाथ। यहाँ पे भी मैं पहले दस या बीस क्वेश्चन कर लेता था पहले ना, फिर उसको ओ एम आर को उठाता था और फिर उसमें दस या बीस गोले भर लेता था, ठीक है। और कई क्वेश्चन डाउट भी होते थे तो छोड़ देता, उसमें ओ एम आर फिल नहीं करता, जो मेरे को श्योर होते थे ना वो करता था। या पहले पचास क्वेश्चन पढ़ लिए फिर ओ एम आर कर ली, या यूपीएससी में खासकर पहले सौ क्वेश्चन पढ़ लिए है ना एक डेढ़ घंटे के अंदर, और फिर ओ एम आर भर ली। फिर जो लास्ट का आधा घंटा होता था, ठीक है, उसमें मैं क्वेश्चन बाय क्वेश्चन भरता था, क्योंकि एक राउंड मैंने लगाया तो मेरे चालीस क्वेश्चन भरते थे लगभग, चालीस पैंतालीस, ठीक है। तो उसमें मैंने खत्म कर लिया, उसमें ओ एम आर शीट को भर के बाद में, क्योंकि सारे हंड्रेड क्वेश्चन एक साथ करेंगे ना तो क्या दिक्कत होती है कि लास्ट में टाइम कई बार बचता नहीं है, तो, तो फिर तो ब्लंडर हो गया। दूसरा क्या होता है, हर क्वेश्चन पढ़ रहे हो फिर गोला पढ़ रहे हो तो टाइम भी वेस्ट होता है, प्लस में ओ एम आर पे कई बार निशान चल जाता है पेन का, तो वो एक रिस्क रहता है। तो उसको अवॉइड करने के लिए आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप पचास क्वेश्चन पहले कर लो, पचास साठ जितने भी हो रहे हैं उनसे रिलेटेड जो जिनमें श्योर हो वो एम आर भर लो, या हंड्रेड क्वेश्चन भर लो, लेकिन आधे घंटे से पहले एक राउंड जरूर लगा लेना, डेढ़ घंटे के अंदर एक बार पढ़ के ओ एम आर जरूर भर लेना, आपके चालीस होए, पचास होए, साठ होए, जो भी होए। फिर जो आपके पास आधा घंटा बचता है उसके अंदर जो तीस पैंतीस क्वेश्चन मैनेज करने हैं उनको करो और ओ एम आर भरो, ये तरीका है। तो बीच का रास्ता है ये। ये सब टेक्निक मैंने प्रैक्टिस जब करता था तब निकाली थी, है ना। आपने भी अपनी कोई ना कोई डिवाइस की होगी जो आपको सूट करती है, ये बेस्ट रहती है मेरे हिसाब से, मतलब मेरे लिए, बाकी सबके अपना तरीके है।
सर सर जैसे
गुड आफ्टरनून सर।
हाँ विशाल पूछिए,
सर मैं सर जो पेपर वन।
एक मिनट, विशाल पहले पूछना चाह रहे हैं, विशाल आप पूछ लो पहले। हाँ
हाँ सर, मैं ये बोल रहा था कि अगर मान लीजिए मैंने कोई क्वेश्चन लगातार दस से पंद्रह स्किप कर दिए हैं, अगर मैं उसमें ओएमआर में गोल अ, मतलब बबल फिल नहीं करूंगा तभी मेरा निगेटिव होगा ना? या मतलब जैसे।
हाँ, अगर ए बी सी डी भर दिया गलत हो गया तो नेगेटिव हो जाएगा, अगर उनमें से कोई ऑप्शन गलत हो गया तो, और ई भी नहीं भरा तो भी गलत हो जाएगा, तो भी, तो भी नेगेटिव कटेगा,
हाँ। अच्छा, अगर मैंने पंद्रह क्वेश्चन छोड़े हैं तो मेरे को ई ऑप्शन मतलब भरना ही है?
तो डिस्क्वालीफाई हो गया आप।
हाँ।
अगर आपने ग्यारह क्वेश्चन छोड़ दिए ना फिर तो डिस्क्वालीफाई हो गया, फिर तो कॉपी चेक नहीं होगी।
हम्म, अच्छा अच्छा।
हाँ परसेंट रूल है।
अच्छा अच्छा अच्छा। ठीक।
हाँ ठीक।
Thank you.
मतलब ग्यारह में ही भर सकते हैं, मतलब हम ग्यारह में ही भर सकते हैं ना?
क्या नहीं, ई तो आप सब में भर दो चाहे, कोई दिक्कत नहीं है, खाली नहीं छोड़ सकते, खाली नहीं छोड़ना दस से ज्यादा।
हाँ, मतलब खाली नहीं, पेपर पे तो लिख सकते हैं ना कुछ भी?
हाँ ई तो चाहे सौ की। क्या
पेपर पे तो लिख सकते हैं ना कुछ भी?
पेपर पे?
ओएमआर पे नहीं लिखना ना, क्वेश्चन पेपर पे तो लिख ही सकते हैं ना सॉल्यूशन में।
ऐसे वो मना करते हैं, आप लिख लेना, कोई, कोई अभी तक किसी को केस हुआ नहीं, कोई भी कोई दिक्कत, लिख लेना। और पीछे एक रफ पेज आता है उस पर लिख लेना, पेपर के लास्ट में ना एक रफ पेज होगा। और सी सेट में तो जगह बचती नहीं है रफ पेज पे, तो साइड में क्वेश्चन में लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, सी सेट का ही है बेसिकली, उसमें तो जगह।
हाँ ना, कोशिश करना पहले पीछे वाली शीट भर लो, अदरवाइज साइड में लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। एक पेंसिल ले जाना वहाँ पे ना, अगर पेंसिल रबड़ की जरूरत पड़े, अगर पेज भर रहा हो तो सी सेट में ले जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
क्वेश्चन पेपर तो वापिस ही कर देते होंगे।
हाँ क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएगा।
ठीक है।
हालाँकि इंस्ट्रक्शन यही होती है, कुछ लिखना नहीं है, पर आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई ना वो दिक्कत नहीं है।
ओके।
ठीक है, आई थिंक मैंने ले लिए डाउट सबके, है ना।
इस सेंटर बहुत दूर देते हैं सर।
कोई नहीं, बात करूँगा मैं उनसे। <laughs> ठीक है, अगर जिसका सेंटर दूर है तो उनको एक रात पहले, कहाँ पे आया आपका?
मेरा फरीदाबाद आ सर।
तो फरीदाबाद आप पहले पहुँच जाओगे ना, एक रात, एक दिन पहले कल चले जाना, ठीक है ना।
और सर वही है कि हर बार वही दे रहे हैं, पता नहीं उन्होंने क्या लगा रखा है।
वो ये है ना, होम डिस्ट्रिक्ट में नहीं करते ना, इसलिए इधर उधर कर देते हैं। चलो ये भी देखो लर्निंग है।
थोड़ा सा करनाल भी है आसपास।
अब इन बातों में हमें कभी कंप्लेंट नहीं करनी चाहिए। ये एडमिनिस्ट्रेटिव मान लो अरेंजमेंट्स बोलते हैं इनको। जब आप सिलेक्ट भी हो जाओगे तो आप ये थोड़ी कहोगे मेरे को नू भेज दिया, मेवात भेज दिया, मैंने ट्रांसफर बढ़ा दिया, कोई दिक्कत नहीं है। ये सब ये एटीट्यूड है, हमें पॉजिटिव ही रखना एटीट्यूड हमेशा। कहीं फेंक दो यार, क्या हो गया, मैं पेपर करके आऊँगा। ये सब चीजें बिल्डअप होती है लाइफ में, नहीं करनी बिल्कुल कंप्लेंट, कोई बात नहीं।
Hello sir.
जी
सर मैं सर एक बार ना सर अपनी अ, तरीका बता दूँ सर, आप बस ये बता दीजिए कि सही है कि गलत है। सर लाइक मैंने पेपर वन के लिए डिसाइड किया है कि जो दो घंटे है उसमें से पहला मैं डेढ़ घंटा एक राउंड में दूँगी और आधा घंटा दूसरे राउंड में।
बता दो।
खैर मैं सारा डेढ़ घंटे में कर दूँगी। तो सर मेरे करने का तरीका ये है कि सर पहला क्वेश्चन किया, मुझे अगर लग रहा है हंड्रेड परसेंट श्योर है तो मैं हाथ के हाथ में बबल मार्क करती हूँ सर, क्योंकि सर फिर मेरे को बाद में तो पता नहीं हो नहीं पाता है। और अगर मान लो एक क्वेश्चन है फिफ्टी फिफ्टी है तो भी उसमें से हाथ के हाथ एलिमिनेट करके कि मैं कैलकुलेटेड रिस्क यहाँ पे लूँगी, तो सर मैं सेकंड क्वेश्चन कर दूँगी। फिर थर्ड मान लो अगर उसमें मुझे एक ऑप्शन नहीं आता, तीन मतलब तीन नहीं आते, एक ऑप्शन पता है तो उसमें मैं रिस्क ले सकती हूँ, तो भी सर उसको हाथ के हाथ मार्क करके कि हाँ मैं इसमें ये मार्क करूँगी और मैं हाथ के हाथ रिस्क ले लेती हूँ। और फिर जो क्वेश्चन मुझे नहीं आता, मान लीजिए फोर्थ क्वेश्चन मुझे नहीं आता तो मैं पेपर के ऊपर लिख देती हूँ कि फोर्थ नहीं आता। ऐसे करते करते सर टू हंड्रेड क्वेश्चन में लाइक सेवेंटी क्वेश्चन, सिक्सटी सेवेंटी पहले राउंड में अटेम्प्ट कर लिए। फिर नेक्स्ट राउंड में जो बचे हुए क्वेश्चन जिसमें मैंने क्रॉस किए हुए हैं, जो मैंने ऊपर मार्क कर रखे हैं कि फोर नंबर फाइव नंबर, इसमें एट नंबर नाइन नंबर, उसको को एक बार देख के कि ये नहीं आ रहा है, इसको देख लो, आया तो ठीक है, रिस्क ले सकते हो तो ठीक है, नहीं आया तो ई मार्क कर दो।
सर ये तरीका ठीक है?
ठीक है, इसमें बस एक एक दो डाउट लग रहा है मेरे को, जो आप मैं कह रहे हो ना, पहला देखा ठीक है, फिर उसके बाद दूसरा लेवल का देखा वो भी भर सकते हो, थर्ड लेवल पे जहाँ पे और ज्यादा डाउट आ रहा है ना उसको मत भरो। तो लास्ट में फर्स्ट राउंड में आप सेवेंटी करते हो तो मेरे हिसाब से वहाँ पे फिफ्टी फाइव सिक्सटी करोगे ना तब भी कोई दिक्कत नहीं। फिर सेकंड राउंड जब लोगे ना तब उस पर देखो, कई बार क्या होता है कि हम सेकंड राउंड लेते हैं तो हमारे लगता है कि यार ये क्वेश्चन का ये ऑप्शन होता है, फिर उस टाइम ऑलरेडी भर चुके हैं बबल, क्योंकि टाइम तो है ही आधा घंटा, तो लास्ट के आधा घंटा में तीस पैंतीस क्वेश्चन बबल भर सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है, इतना टाइम हो जाता है। हाँ पूरे सौ क्वेश्चन को नहीं लिखना चाहिए लास्ट के आधे घंटे के लिए, तो थोड़ा जो और हाई रिस्क वाले लग रहे हैं उनको भी रोक लो थोड़ा, तो लास्ट में दस या बीस भरने के बजाय तीस या पैंतीस भर लो लास्ट में आधे घंटे में, तो वो ठीक हो जाएगा।
ओके सर। ठीक है sir, okay sir. ओके सर, सर बस यही पूछना था कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि सही था कि गलत था। Okay sir.
नहीं नहीं ठीक है, स्टार्टिंग में मतलब कि जैसे मैं पचास करता तो आप साठ पैंसठ तक कर सकते हो फर्स्ट राउंड में, और लास्ट के जो बीस पंद्रह क्वेश्चन है, तीस बचे हैं, वो आप आधे घंटे में निपटा लो, पर क्योंकि ऑलरेडी रीडिंग लगा चुके होते हो, बस वो एलिमिनेट और सेलेक्ट करना होता है, तो आधे घंटे में मैनेज हो जाएंगे पच्चीस क्वेश्चन तक।
Okay sir, thank you sir.
हो गए फिर, है ना?
एक्सक्यूज मी सर,
हाँ बताओ।
ये लग रहा है सारा पढ़ रखा है।
हाँ ये
अरे
नहीं, मैं आपने मेहनत आपने कर रखा है, मतलब ऐसी बात नहीं है।
ये पढ़ रखा है सारा पर ये लग रहा है क्या करें।
मैं फिर वही कह रहा हूँ, मैं स्टार्टिंग मेरा पर्पस यही था लेक्चर लेने का कि वो बच्चे जिन्होंने पढ़ रखा है, जिन्होंने सब अच्छे से कर रखा है, उनको दिक्कत ना हो, और वो बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी अगर आप अभी एक दो दिन अपने जो भी है पॉजिटिव फ्रेम में रहो। पेपर में मत सोचो आप पास हो रहे हो इस बार, आपको बिल्कुल नहीं सोचना कि इस बार आप मेंस लिख रहे हो, आपको तो बस क्वेश्चन पेपर करके आना है, इतना इतना न्यूट्रल होकर जाना है। देखो सोचो इतना इस लेवल पे, क्योंकि ये जो एग्जाम है ना, ये केवल मेंटल एग्जाम नहीं है, even emotional even even psychological exam भी है। तो जो बच्चा इन तीनों चीजों में स्ट्रांग रहेगा वही तो पास होएगा पेपर। आप बिल्कुल मत सोचो इस बार आप पास हो रहे हो, आप तो ये सोचो मैं तो बस पेपर करके आ रहा हूँ, पास होना ना होना तो रिजल्ट बताएगा यार, मेरे को क्या पता, ना आपको पता है ना आपके घर वालों को ना मेरे को, ना मैं गारंटी लेता हूँ कि आप पास हो गए इस बार, कोई नहीं लेता गारंटी, कोई किसी को नहीं पता, मैं कितना ही पढ़ा लूँ, आप कितना ही पढ़ लो, आप सोचो ही मत ना आप पास हो रहे हो। पता नहीं मेरे को लगता है ये एटीट्यूड कैसे, कईयों का अपना स्टाइल, मैं नहीं सोचता कि पास होना है मेरे को, मेरे को ही होना है, मेरा पेपर अच्छे से करके आना है बस मेरे को। उसमें ऑटोमेटिकली चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। एक बार जब मैं मतलब मेरे साथ भी हुआ था कई बार, है ना, तो एक बार जब मैं यूपीएससी का प्रीलिम्स जिस साल मैं मैं हर बार क्लियर करता ही, बस एक बार नहीं हुआ था उस टाइम पे ना, तो उस टाइम क्या हुआ था जब नहीं हुआ था, उस टाइम मैंने पहले ही सोच लिया था इस बार तो फोड़ के आऊंगी, लगातार पेपर पास कर ही रहा था और इतने नंबर लेके आऊंगा, पेपर ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे हम, है ना, पेपर पास हो ही जाएगा, प्री में क्या यार हर बार हो जाता है। तो उस साल नहीं हुआ क्योंकि पहले डिसाइड कर लिया था इतनी कट ऑफ जाएगी, इतना दिमाग में आएगा, इतना करना है, प्रेशर हो जाता है बहुत ज्यादा और हम थोड़े लाइट भी जाते हैं। तो ये मत सोचो आप बिल्कुल भी।
हाँ सर, पेन पेन तो हो जाता है, मतलब वहां जाकर पता चलता नहीं कि एकदम दो तीन क्वेश्चन ही आते स्टार्टिंग वाले, तो पेन हो जाता है कि हाँ यार क्या करें।
हाँ मैं कह रहा हूँ दस पंद्रह भी नहीं आते, एक बार तो ऐसे हुआ दस पंद्रह नहीं आते तब भी मैं पास हो गया था उस साल, क्योंकि उस टाइम मैं गलती से सीख चुका था उस टाइम पे कि यार नहीं होगा कोई बात नहीं, सभी के लिए डिफिकल्ट होगा, मैंने ही मेहनत की है, मेरे को तो बस पेपर करके आना है, उसके बाद मैं रिजल्ट डिसाइड करूंगा, पहले डिसाइड नहीं करूंगा मेरा क्या हो रहा है।
क्वेश्चन।
तो ये वाली बात दिमाग में मत लाना, पंद्रह क्वेश्चन भी डिफिकल्ट है कोई बात नहीं, सबके लिए डिफिकल्ट है वो। बस मैंने कहा ना दो घंटे अपने आप को वो बना लो कि मेरे को दो घंटे तो बस किसी को नहीं बारे में नहीं सोचना, ना पेपर के बारे में पास हो रहा हूँ, बस मेरे को दो घंटे क्वेश्चंस के बारे में सोचना है कि वो क्वेश्चन कैसा है, क्या मैंने वो पढ़ा है, मैंने सुना है, मैं उसको कैसे आंसर कर सकता हूँ, कैसे भी करके उन चार ऑप्शन में से एक को टिक करके आना है मेरे को, और पांच यहाँ पे पांच है, एक को भरना है और मैं कौन सा भरूं, बस यही है। हर क्वेश्चन का इतना सिंप्लीफाई कर दिया, A B C D E है, मैं किसको भरूं, बस ये है, खत्म। अब अगला आया किसको भरूं, खत्म। इतना इतना मैकेनिकल होना पड़ेगा आपको, मतलब ये एग्जाम है ही मैकेनिकल होने का, इतना मैकेनिकल होना पड़ता है प्री के अंदर, ना सोचना होना, बस किसको भरना है पांच में से एक, खत्म ऐसे। और मेंस के अंदर इतनी प्रैक्टिस होती है, इतना लिखना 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 लिखना, खत्म पेपर। ये है तरीका।
Thank you sir.
चलो जी ठीक है जी, thank you very much, all the best. अच्छे से करोगे आप, कोई भी दिक्कत हो मैसेज कर लेना मेरे को, है ना, फोन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, अभी है टाइम, लेकिन हो जाओगे सब पास। बस जो तरीका बताया उसको फॉलो करके देखो इस बार आप, है ना। और <laughs> ये मत सोचना पास हो गया तो मैंने बोल दिया, बस पेपर अच्छे से करके आना है, ठीक है, थैंक यू।
सर
हाँ हाँ
सर एक सेशन कल शाम को ले लेना आप।
हाँ, मेरे से बात कर लेना फोन पे सेशन, ठीक है, ओके जी।
ठीक है सर, ओके, थैंक यू। ठीक है सर।
देखो लास्ट क्वेश्चन हो रहा है उर्वशी का, अगर आते हैं पचास के पचास के आसपास क्वेश्चन आ गए तो बहुत बड़ी बात है, वहां पे क्वेश्चन तीस पैंतीस ही आते होंगे ढंग से, पचास आ गए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फिर आगे रिस्क तो लेना ही पड़ेगा ना, अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जो बाकी क्वेश्चन है उनमें कितना मैनेज कर रहे हो, ठीक है। फिर भी मैं कहूँगा अगर पचास से बिल्कुल श्योर हो तो कम से कम सेवेंटी सेवेंटी फाइव फिर भी करके आना, ठीक है ना, क्योंकि उनमें भी चांस होंगे कहीं ना कहीं आपके ठीक होंगे, क्योंकि पचास तो चांस कम है, कट ऑफ जाए इतनी कम है ना, लेकिन बाकी क्वेश्चन भी रिस्क लेने पड़ेंगे फिर। ठीक है जी, all the best, thank you.